केन ने अपने भाई एबल का वध करने के कारण उस पर आए श्राप के बारे में सुना तो परमेश्वर से प्रार्थना की, मेरे सजा मेरे पाप से कहीं अधिक है। परमेश्वर ने उसकी बात को भी सुनकर उसे उत्तर दिया। प्रभु यीशु ने वादा भी किया, जो मांगोगे तुम्हें मिल जाएगा। लेकिन फिर भी हमारी प्रार्थनाओं का उत्तर या तो आता ही नहीं है या बहुत देर के बाद आता है। प्रार्थना कैसे की जाए कि उत्तर अवश्य अवश्य मिले, आज हम इसी पर बात करेंगे। शुरू करते हैं परमेश्वर के वचन से।
परमेश्वर का वचन हमने उत्पत्ति की पुस्तक उसका 18 अध्याय उसकी 22 आयत से लिया है। पर अब्राहम यहोवा के आगे खड़ा रह गया। तब अब्राहम उसके समीप जाकर कहने लगा, क्या आप सचमुच दुष्ट के संग धर्मी का भी नाश करेंगे? कदाचित उस नगर में पचास धर्मी हो तो क्या आप सचमुच उस स्थान को नष्ट करेंगे और उन पचास धर्मियों के कारण जो उसमें है ना छोड़ेंगे? इस प्रकार का काम करना आपसे दूर रहे कि दुष्ट के संग धर्मी को भी मार डाले और धर्मी और दुष्ट दोनों की एक ही दशा हो। यह तो आपसे दूर रहे क्या सारी पृथ्वी का न्यायी न्याय ना करे। फिर बत्तीस आयत में फिर उसने कहा, हे प्रभु क्रोध ना कर, मैं एक ही बार और कहूँगा, कदाचित अगर उसमें दस लोग ही धर्मी मिले। उन्होंने कहा तो मैं दस के कारण भी उसका नाश ना करूँगा। परमेश्वर के वचन को पढ़े और सुने जाने से आशीष हो। आमीन।
इब्राहिम या फिर जो भी लोग प्रभु यीशु के पास अपनी प्रार्थना लेकर आए, उन्हें उत्तर मिला। हमें ऐसी प्रार्थना के लिए क्या करना चाहिए?
प्रार्थना परमेश्वर के साथ जुड़ना है और परमेश्वर ने कभी भी इंसान को अकेला नहीं छोड़ा है, क्योंकि हमसे वो प्यार करते हैं। आदम और ईव के पाप करने के बाद में भी वो उन्हें देखने, उन्हें ढूंढते आए। इब्रानियों की पुस्तक पहला अध्याय उसकी पहली दो आयत में लिखा है, पूर्व युग में परमेश्वर ने बापदादों से थोड़ा थोड़ा करके और भांति भांति से भविष्य वक्ताओं के द्वारा बातें कर इन अंतिम दिनों में हमसे पुत्र के द्वारा बातें की, जिसे उसने सारी वस्तुओं का वारिस ठहराया और उसी के द्वारा उसने सारी सृष्टि की रचना की है। परमेश्वर ने अपने पुत्र के द्वारा, प्रभु यीशु के द्वारा सारी सृष्टि की रचना की है। परमेश्वर के पुत्र ने, पुत्र हमेशा से ही जो बनाया गया धरती के ऊपर या कुछ भी बनाया गया उसमें वो शुरू से इन्वॉल्व है। अब्राहम और उससे पहले या उसके बाद में हमेशा प्रभु यीशु जो क्रिएटर हैं सब कुछ, जिन्होंने सब कुछ बनाया और जिसके द्वारा सब कुछ स्थापित है, पूरा धरती के ऊपर। वो धरती पर आते हैं उनसे मिलने के लिए, गाइड करने के लिए, चाहे अब्राहम चाहे कोई और उससे पहले या बाद में। नूह और उसके तीन लड़के और उनकी पत्नियां, आठ लोग ही सिर्फ थे जो कि धरती के ऊपर धर्मी पाए गए। और नूह को 120 साल लग गए वो जहाज बनाने के लिए, जबकि वो समुद्र के कहीं नजदीक भी नहीं था और तब तक बारिश भी कभी नहीं हुई थी। जितने लोगों ने उसे देखा वो उससे पूछते रहे और जो उसने उत्तर दिया उन्होंने उस वार्निंग को इग्नोर कर दिया। उत्पत्ति छह की बारह में लिखा है कि सब प्राणियों ने पृथ्वी पर अपना अपना चाल चलन बिगाड़ लिया था। तो सब अपने अपने रास्ते पर चल रहे थे, पाप में डूबे हुए थे। और जब तक किसी के मन में ये एक भावना नहीं आती है कि उसे परमेश्वर को जानना है, परमेश्वर के रास्तों को सीखना है, तब तक वो अपने रास्तों को और पाप भरे रास्तों के बारे में कभी भी रियलाइज नहीं कर सकता है कि उसे माफी की जरूरत है। और उसे फिर कितनी भी प्रीचिंग कर लो, हम कितना मर्जी उसको बता दें, उसमें बदलाव नहीं आएगा। उसके मन में ये इच्छा आनी चाहिए और उसे परमेश्वर ही डालते हैं। परमेश्वर ने मिस्र में मूसा के द्वारा अनगिनत साइन और चमत्कार किए और एरोन और दोनों मूसा उसमें शामिल थे। और उसके द्वारा फिर इजिप्ट में बहुत ज्यादा नुकसान हुआ, जो कि इजरायलियों सबने देखा था। वो रेड सी को क्रॉस किए, लाल समुद्र को क्रॉस किए सूखी धरती पर, जबकि इजिप्शियन आर्मी, उनके रथ, घोड़े सब कुछ वहां पर बर्बाद हो गए। मरियम मोजिस की, जो मूसा की बहन है, और दूसरी औरतों के साथ वो लाल समुद्र पार करने के बाद में फिर वो गीत गाती है। वो गीत गाती है और इजराइलाइट सब उसमें गाते हैं। वो कहते हैं, यहोवा मेरा बल और भजन का विषय है और वही मेरा उद्धार भी ठहरा है। मेरा परमेश्वर वही है, मैं उसी की स्तुति करूंगा, मैं उसके लिए निवास स्थान बनाऊंगा। मेरे पूर्वजों का परमेश्वर वही है, मैं उसको सराहूंगा। ये गीत उन्होंने गाया and they danced for the Lord. मूसा को 40 साल तक फिरौन के घर में, बचपन से उसके घर में रहा, वो एक राजकुमार की तरह रहा। और उसके बाद में वो अपने लोगों से मिलने के लिए, उनके साथ जुड़ने के लिए वो वहां से निकल गया। मूसा ने जब देखा एक मिस्री यहूदी को, दास को मार रहा था, तो उसने इंटरवीन किया और उस, वो जो इजिप्शियन था उसका वध हो गया। उसके बाद में उसने दो लोगों को लड़ते हुए देखा और उन्हें उसने कहा कि तुम आपस में क्यों लड़ रहे हो। निर्गमन दूसरा अध्याय चौदहवीं आयत में तो एक यहूदी ने बोल दिया कि तुम्हें कौन है जो तुम्हें हमारा मध्यस्थ बनाता है, क्या तुम हमें भी उस मिस्री की तरह मार दोगे?
मूसा ये जानता था कि जो इंसान है उसकी फितरत बिल्कुल बदलती रहती है और उसके जीवन के आखिरी दिनों में उसने अपने लोगों को परमेश्वर की प्लान, उनके रास्तों के बारे में बताया और यह भी ताकीद की कि उनके ऊपर पूरे ध्यान से चलते रहें और उनसे इधर उधर ना हो। व्यवस्था विवरण आठवां अध्याय उसकी दूसरी आयत में, आठवां अध्याय दूसरी आयत में मूसा ने कहा, यहोवा उन चालीस वर्षों में तुझे सारे जंगल के मार्ग में से इसलिए ले आए हैं कि वह तुझे नम्र बनाए और तेरी परीक्षा करके ये जान लें कि तेरे मन में क्या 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 है और क्या तू उनकी आज्ञाओं का पालन करेगा या नहीं। ये उन्होंने मिस्रियों को बता दिया कि चालीस साल तक परमेश्वर तुम्हें लेके आए ताकि तुम्हें टेस्ट कर सकें, ताकि तुम्हारे अंदर एक वो भावना उत्पन्न हो कि परमेश्वर को मुझे जानना है, उनकी नजदीकी में चलना है। जो गिनती की पुस्तक है वो उसमें जो रिबेलियन है इजरायली लोगों का, उसके बारे में ज्यादा कहा गया है और परमेश्वर के प्यार के बारे में कहा गया है। जो इब्रानी भाषा का नाम इसमें, इस पुस्तक को दिया गया है वो बमिदार। बमिदार का मतलब है रेगे इन द डेजर्ट, रेगिस्तान में। तो जो ये जो पहली उसकी फिर किताब है उसमें लिखा है गिनती में, परमेश्वर ने मूसा से साइनाई के डेजर्ट में बात की। पर बुक का जो नाम लिखा गया है उसका डेजर्ट से क्या रिलेशन है और जो डेजर्ट है वो किस प्रकार परमेश्वर की रेवलेशन को पाने के लिए सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट, सबसे ज्यादा बढ़िया स्थान है। जो दो क्वालिटीज हैं जो डेजर्ट की, अत्यंत गर्मी और खालीपन, ये जो हैं ये दोनों यहूदी जो मिस्टिक हैं वो ये मानते हैं पॉजिटिव क्वालिटीज हैं जो नबी हैं, परमेश्वर प्यार हैं और उनके अंदर उस प्यार की एक आग की तरह जलता है और जिसके द्वारा फिर वो सब उन्होंने बनाया। उनका प्यार ही था जो सब कुछ उन्होंने बना दिया। और क्योंकि रेगिस्तान में कुछ भी नहीं होता है, बारिश भी नहीं होती, बहुत कम बारिश होती है, तो जो कुछ भी आता है उसे बारिश ओस पड़ती, जो कुछ भी पड़ता है वो उसे आशीष की तरह ग्रहण करता है। और थोड़ी सी भी बारिश हो, थोड़ी सी भी हरियाली हो, वो खुशी देती है। क्योंकि सब कुछ खाली है तो उसके अंदर कोई अपनी ईगो नहीं है, कोई अपनी पर्सनल उसके अंदर पहचान भी नहीं है, कोई ऐसा जगह नहीं जिससे आप रिलेट कर सको, सभी टीले एक जैसे ही दिखते हैं। लेकिन जब इंसान उस खालीपन की स्थिति में पहुंचता है जहां उसके अंदर अपनी पहचान, अपनी सेल्फ वर्थ खत्म है, तभी वो उसके मन में इच्छा आती है कि वो किसी और अथॉरिटी के अधीनगी में आए जो उससे ऊपर है।
इजरायली लोगों को ये सीखना जरूरी था ताकि वो परमेश्वर के नजदीक आ सकें, इससे पहले कि वो प्रॉमिस लैंड में पहुंचे। और ना ही हम ये कर सकते हैं जब तक कि हम इस प्रकार की परिस्थिति में नहीं चले जाते हैं। हमारे अंदर ऐसी परिस्थिति हो जानी चाहिए और यही एक स्टेट है जिसमें हम अपने इंटरपर्सनल एक दूसरे से रिश्ता भी फिर हम उसी प्रकार चलाते हैं। हमारा परमेश्वर से रिश्ता और दूसरों के साथ जो रिश्ता होता है वो भी फिर आ, दोनों कमांडमेंट जो हैं प्रभु यीशु ने दी थी मत्ती 22 की सैंतीस से उनतालीस में, फिर हम उनके अनुसार चलने लग जाते हैं, क्योंकि उन्हीं के अनुसार फिर हमारे मन में इच्छाएं आती हैं। किसी को किसी को इससे कोई लेना लेना देना नहीं है कि मुझे कितना ज्ञान है, लेकिन उससे यह जरूर लेना देना है कि मैं उसके बारे में कितना अच्छा सोचता हूं, how much I care about him और फॉर एनीबॉडी। गलातियों की पुस्तक पहला अध्याय सोलह सतारह आयत में जब प्रभु यीशु ने पौलुस रसूल की आंखें खोल दी तो उसने कहा सोलह सतारह में, जब इच्छा हुई कि मुझ में अपने पुत्र को प्रकट करे कि मैं अन्य जातियों में उसका सुसमाचार सुनाऊं, तो मैं ना मैं मैंने मांस और लहू से सलाह ली और ना यरूशलेम को उनके पास गया जो मुझसे पहले प्रेरित थे, पर तुरंत अरब को चला गया और फिर वहां से दमिश्क को लौट आया। अरेबिया में रेगिस्तान में चला गया सॉल, बाद में फिर वो पौलुस बन गया। पॉल पुराने नियम का स्कॉलर है, गमालियल से उसने सीखा है, लेकिन वो सब कुछ जब तक उसने रेगिस्तान में जाकर अपने आप को खाली नहीं किया, परमेश्वर की आशीष उसकी जो ज्योति उसको भर नहीं सकी। उसके बाद ही वो एक सच्चा प्रचारक, सच्चा प्रभु यीशु के गवाही देने वाला बना, अच्छा एक टीचर बन गया, जो जैसे कि हम सबसे ग्रेटेस्ट अपोस्टल कहते हैं। प्रार्थना में भी इसी प्रकार इफेक्टिव होने के लिए हमें फर्स्ट पहला जरूरी है कि हम परमेश्वर की नजदीकी में आए, जो कि हमारी हर आशीष का स्रोत है। फिर हम प्रभु यीशु के नाम में जो कुछ मांगते हैं उससे पहले हमें प्रभु यीशु को जानना भी, क्योंकि उनके नाम में मांग रहे हैं, उनके उस चरित्र के अनुसार हमें मांगना है। और फिर हम उनके नजदीकी में उनके द्वारा भरे जाते हैं, ताकि जब हम उन, उनके नाम पर कुछ मांगते हैं तो हम उनके द्वारा पिता को भी महिमा देते हैं, पुत्र के द्वारा। यूहन्ना चौदह की तेरह में जो प्रभु यीशु ने कहा है, जब तक हम वो खालीपन में पहले नहीं पहुंचते हैं, प्रभु यीशु हमें भर नहीं सकते हैं। डेजर्ट की जो खूबी है वो यही है कि हमें उसका एहसास कराता है, और जब हम उस एहसास में आ जाते हैं तो हम प्रार्थना में जुड़ने के लायक हो जाते हैं।
Prayer में मांगने का सही तरीका क्या होता है कि पिता परमेश्वर की महिमा भी हो और हमें भी उत्तर मिल जाए?
हालांकि सब लोग प्रार्थना करते हैं, लेकिन प्रार्थना आत्मिक जो काम है इसका ये सबसे कम समझ है लोगों को, हम सबको। और ये कैजुअल तरीके से बिल्कुल फोकस कुछ नहीं होता है, रिसाइट करते रहते। जो प्रार्थना है उसके आमतौर पर तीन हिस्से हैं किसी के लिए। पहला तो है आइडिया, जो प्रार्थना कर रहा है उसका आइडिया, उसकी जरूरत क्या है। दूसरा है शब्द जो इस्तेमाल करता है उस आइडिया को आगे एक्सप्रेस करने के लिए। तीसरा है डेस्टिनेशन क्या है उस prayer का, किसको एड्रेस की जा रही है। Prayer जो है, लोग ये मानते कॉन्वर्सेशन नहीं समझते इसे, वो समझते हैं एक तरफा बात है परमेश्वर की तरफ। प्रार्थना कर ली हमने, उसको बता दिया और अपना जो जिसे प्रार्थना की है उसको हम छोड़ देते हैं कि जो उसको काम दिए गए हैं प्रार्थना में उन्हें पूरा करे, और हम अपने काम में लग जाते हैं। तो जो इब्रानी भाषा का शब्द prayer के लिए है वो है टिफिल्ला। इसके तरह तरह के अलग अलग मीनिंग हैं। हर एक जो आत्मिक प्रार्थना के आत्मिक पहलू हैं उनको दर्शाता है। जो सबसे पहला वो है वो प्रार्थना इफेक्टिव रास्ता है आत्मिक तरक्की के लिए। पहला तो ये है कि इसका मतलब है अटैच और बाइंड टुगेदर, और ये ट्रांजैक्शन नहीं है कि हमने बात कर ली, प्रार्थना कर दिया, उत्तर पाएंगे। ये नजदीकी का एक रिश्ते का काम है। और जो प्रार्थना है उसके द्वारा हम देखते हैं हम में और परमेश्वर में कितनी गहरी खाई है। और फिर जिसको हम ढूंढ रहे हैं, जो हमारा आशीष देने वाला है, हम प्रार्थना के द्वारा अपना प्यार और उनके तरफ अपनी आत्मिक इच्छा जाहिर करते हैं कि हम उन्हें कितना चाहते हैं। और फिर वो प्रार्थना के द्वारा हम परमेश्वर से जुड़ जाते हैं नजदीकी में, और फिर जो नजदीकी का रिश्ता बनता है हमारे अंदर, फिर वो जाहिर होता है, और फिर जो बीच में हमारे खाई है वो भरी जाती है और हम परमेश्वर से एकता में चले जाते हैं। उत्पत्ति बत्तीस की चौबीस छब्बीस, चौबीस से छब्बीस तक याकूब परमेश्वर से मलयुद्ध करता है और वो कह देता है, जब तक आप मुझे आशीष नहीं देंगे मैं आपको जाने नहीं दूंगा। Prayer इसी प्रकार ह्यूमिलिटी में आकर, नम्र होकर, विश्वास में बने रहकर, अपनी कोई हक की लड़ाई नहीं है, बल्कि प्राण और आत्मा के द्वारा झुक कर ये रेसलिंग करना है। हम परमेश्वर को चाहे ढूंढ रहे हों कि वो हमारी जरूरतों को पूरा करें, जबकि वो हमें ढूंढ रहे हों कि हमारी इच्छा, जो उनकी इच्छा हमारे लिए, उसे पूरा करें। पहले वो पूरा करना चाहते हैं, फिर हमारी प्रार्थना सुनेंगे।
लेकिन हम सेल्फ सेंटर्ड अपने ऊपर इतना केंद्रित हैं कि हम उनकी उस महीन आवाज को सुनते नहीं, उसके अधीनगी में नहीं आते हैं और हम अपनी डिमांड रखते हैं कि मैं ये मांग रहा हूं। और टिफिल्ला जो है ये पलिल्ला से भी कनेक्टेड है। पलिल्ला का मतलब है जजमेंट और इंट्रोस्पेक्शन, अंदर से अपने आप को जांचना। और ये हमारी परमेश्वर में जो उन्होंने हमें रोल दिया है उसमें अपनी पहचान ढूंढना है। याकूब फिर उस रेसलिंग के बाद में याकूब को एक नया नाम दिया गया इज़राइल, लेकिन उसके शरीर में भी उसे दुख दे दिया गया ताकि वो नम्र में, नम्रता में आ जाए, झुक कर रहे। प्रार्थना हमें अपनी कमजोरियों को समझने के बारे में भी एक रास्ता है और फिर परमेश्वर की इच्छा जानकर उसके अनुसार अपने जीवन को ढालना है। उत्पत्ति 28 की 12 में याकूब ने जो सीढ़ी स्वर्ग को जाती देखी, उसमें दोनों तरफ मूवमेंट है, ऊपर जाना भी है, नीचे आना भी है, दोनों तरफ है। हम प्रार्थना के द्वारा परमेश्वर की हजूरी में चले जाते हैं, लेकिन फिर हमें इस दुनिया की रियलिटी में भी वापस आना है, जहां परमेश्वर ने हमें भेजा है, रखा है, ताकि हम किसी के जीवन में कोई आशीष का कारण बने। पौलुस रसूल ने प्रभु यीशु को इफिसुस के विश्वासियों के सामने प्रेरितों की पुस्तक 20 की 35 आयत में कोट कर दिया। पौलुस रसूल कहते हैं, ये जो देने वाला है पाने वाले के से ज्यादा धन्य है। It is more blessed to give. जो प्रार्थना से नीचे उतरना है, वो जो आशीषें हम पाते हैं वो दूसरों के साथ शेयर करने के बारे में है। सीढ़ी से नीचे आना जो है, रोमियो के पुस्तक पहला अध्याय नौवीं आयत में पौलुस रसूल ने रोमियो के जो कलीसिया थी उन्हें कह दिया, मैं बगैर रुके, रोमियो पहला अध्याय नौवीं आयत में, कि मैं बगैर रुके अपनी प्रार्थनाओं में तुम्हारे बारे में बोलता हूं। प्रकाशित वाक्य पांचवां अध्याय उसकी आठवीं आयत में, जो 24 प्राचीन परमेश्वर के सिंहासन के सामने हैं, प्रभु यीशु के सिंहासन के सामने हैं, वो उनकी आराधना के गीत गाते हैं और उनके हाथों में, हर एक के हाथ में वीणा और धूप, जो पवित्र लोगों की प्रार्थनाएं हैं, वो सोने के कटोरों में भरी हुई हैं। जो हमारी प्रार्थनाएं हैं वो जो वहां पर 24 जो सेंट्स हैं, जो, जो चुने गए हैं, जिन्हें सिंहासन दिए गए हैं परमेश्वर के सिंहासन के सामने, वो प्रभु यीशु को सामने रखते हैं। रोमियो के पुस्तक आठवां अध्याय 34 और फिर 26 आयत में प्रभु यीशु के बारे में कहा गया कि प्रभु यीशु परमेश्वर की दाहिनी तरफ हैं और हमारे लिए मध्यस्थता करते हैं।
और इसके आगे फिर उन्होंने कहा, हम नहीं जानते 26 आयत में कि हम प्रार्थना कैसे करें, लेकिन पवित्र आत्मा परमेश्वर हमारे के, हमारे लिए इंटरसेक्शन करते हैं, और वो भी ग्रोनिंग के साथ, कराहने के साथ, जो कि बयान नहीं की जा सकती हैं। जब हम प्रार्थना करते हैं तो पवित्र आत्मा परमेश्वर हमारे अंदर हमें सिखाते हैं प्रार्थना कैसे करनी है, विषय सिखाते हैं और हमारे साथ प्रार्थना करते हैं धरती के ऊपर। जबकि स्वर्ग में जो वो 24 संत चुने हुए थे, वो उन प्रार्थनाओं को एक धूप के समान प्रभु यीशु के सामने पेश करते हैं और प्रभु यीशु फिर वही प्रार्थनाएं सही करके पिता परमेश्वर के सामने रख देते हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि विश्वासी की प्रार्थना में होली ट्रिनिटी, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा तीनों लगे हुए होते हैं, ताकि हम हमारी अच्छाई चंगाई भी रहे और हमारी प्रार्थनाओं को उत्तर भी मिले। हम सब लोग शरीर, प्राण और आत्मा हैं, बॉडी, सोल और स्पिरिट हैं, लेकिन आमतौर पर हमारी प्रार्थनाएं सिर्फ बॉडी की केयर के लिए होती हैं और फिर जो हमारी आत्मिक जरूरतें उस प्रकार हम परमेश्वर के सामने रखते हैं। पवित्र आत्मा परमेश्वर हमारे साथ हमें हमारे लिए प्रार्थना करते हैं ताकि हम वो सब आशीषें पाएं, और फिर हमें वो गाइड भी करते हैं ताकि हम नज़दीकी रिश्ते में परमेश्वर की आराधना में जुड़ें। तो प्रार्थना ये नहीं कि परमेश्वर से हम कोई मांगें, उनके मन को बदल दें, जो हमारे लिए उनकी प्लान है उसको बदल दें ताकि वो अपने आप हमारे लिए कुछ करें, हमारी जरूरतों को वो पहचानें। ये परमेश्वर से फिर हम ये नहीं कह सकते कि क्या परमेश्वर हमारी प्रार्थना सुनते हैं, रादर ये हमें पूछना है कि क्या मैं अपनी प्रार्थनाओं को सुन रहा हूं, जो मैं मांग रहा हूं क्या उसके द्वारा मैं बदल भी रहा हूं। जो एल शडाई दी ऑलमाइटी, जो सर्वशक्तिमान परमेश्वर है, जो उसे अपनी कोई इंफॉर्मेशन प्रार्थना के द्वारा कन्वे करना चाहता है, वो भूल भुलैया में घूम रहा है। परमेश्वर सब कुछ जानते हैं, जो हमारी जरूरतें हैं वो जानते हैं, जो हमारी इच्छा उनके नजदीकी रिश्ते की है वो भी वो जानते हैं। मार्कुस बारह की तीस आयत में प्रभु यीशु ने कहा, परमेश्वर को पूरे मन से, विद ऑल योर हार्ट, पूरे प्राण से, और with all your soul, with all your mind and with all your strength. हर एक जो हिस्सा है इंडिपेंडेंटली उन्होंने बताया है, एम्फेसाइज किया है, यह नहीं कि जनरल कह दिया। और वो हमारे विचारों पर, इच्छाओं पर, कामों पर, हमारे पूरे बल के ऊपर उनका अधिकार होना चाहिए, उनकी अधीनगी में चलना चाहिए। जब हम ये करने लग जाते हैं तब हम परमेश्वर की नजदीकी में आ जाते हैं और फिर पिता परमेश्वर, उनके पुत्र और पवित्र आत्मा परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं में जुड़ जाते हैं ताकि पिता परमेश्वर को महिमा मिले और फिर हमारी प्रार्थना को उत्तर भी मिलने लग जाता है।
हमारी प्रेयर्स का उत्तर मिलने पर हमारा विश्वास तो बढ़ता ही है, लेकिन इसके साथ हमारे जीवन पर क्या और कैसे असर पड़ता है?
याकूब के पुत्र यूसुफ को उसके दस बेटों ने दास्ता में बेच दिया और याकूब को बताया उसकी मृत्यु के बारे में। लेकिन जब उसने अपने पुत्र को मिस्र का वो चीफ प्राइम मिनिस्टर देखा तो उत्पत्ति अड़तालीस की ग्यारह में उसने यूसुफ से कहा, मुझे आशा न थी कि मैं तेरा मुंह फिर देखने पाऊंगा। और जो यहाँ पर इब्रानी भाषा का शब्द इस्तेमाल किया उसने, वो है फिलाल्टी, जिसका मतलब है आशा, कल्पना करना या एंटिसिपेट करना। और ये है कि अपने मन को उन अच्छी बातों से, आशा से भर लेना, ताकि ये विचार बने रहें। और जो टफिल्ला है वो प्रार्थना करना है। पठिल्ला, टफिल्ला और ये दोनों फिलायती दोनों कनेक्टेड हैं। तो प्रार्थना के द्वारा हम अपने मन के अंदर, अपने विचारों में, अपने इच्छाओं को वो भर लेते हैं कि हमारी प्रार्थना को उत्तर मिल गया है और हमारा जीवन किस प्रकार होगा, दूसरों के जीवन में हम किस प्रकार आशीष का कारण बनेंगे, हम सब देखने लग जाते हैं। तो इस प्रकार प्रार्थना अपने हार्ट की सर्विस है, उसे समझा समझाने में कि परमेश्वर हमसे क्या चाहते हैं। हम ये कभी भी फोकस नहीं करते कि परमेश्वर हमसे क्या चाहते हैं, हमसे नजदीकी चाहते हैं और फिर हमें वो सिखाना चाहते हैं कि हम इस परिस्थिति से कैसे निकलें और इससे बचे फिर कैसे रहें, आगे फिर दोबारा ना फंसें और फिर हम उस उस डैमेज से निकल सकें। परमेश्वर दयालु हैं और वो हमेशा हमारा प्रार्थना का उत्तर देने के लिए तैयार है। यूहन्ना चौदह की अठारह में प्रभु यीशु ने कहा, मैं तुम्हें अनाथ नहीं छोड़ूंगा। परमेश्वर के पुत्र इंसान बन गए ताकि हमें पाप की दासता से निकाल सकें, शैतान और दुष्ट आत्माओं से निकाल सकें, जिसमें से निकलना हमारे लिए असंभव था। पहला इतिहास उसका चौथा अध्याय नौवीं दसवीं आयत में एक अद्भुत प्रार्थना लिस्ट की गई है, जो कि जबेस की प्रार्थना। उससे ये नाम उसकी माता ने दिया क्योंकि उसने ये कह दिया कि मैंने इसे बहुत पीड़ा से उत्पन्न किया है, और उसके इस नाम का मतलब ही ये हो जाता है तो उसे कितनी ये ह्यूमिलिएशन सफर करनी हो, पड़ी होगी लोगों के सामने। लेकिन परमेश्वर के नजर में वो क्या है, अपने भाइयों से वो अधिक प्रतिष्ठित हुआ। फिर याबेज ने प्रार्थना की परमेश्वर के सामने। उसने कहा, भला होता कि आप मुझे सचमुच आशीष देते और मेरा देश बढ़ाते, मेरी हदें बढ़ाते। वो कहता देश बढ़ाता यहाँ लिखा है, और आपका हाथ मेरे साथ रहता और आप मुझे बुराई से ऐसा बचा रखते कि मैं उससे पीड़ित ना होता। और जो कुछ उसने मांगा वह परमेश्वर ने उसे दिया, जो कुछ उसने मांगा परमेश्वर ने उसे दे दिया। तो ये जो प्रार्थना है, इसमें काफी लेसन है हमारे लिए। पहला तो ये, हम ये पहचान करें हमारी आशीष का स्रोत कौन है।
याकूब जो प्रभु यीशु के भाई हैं, उन्होंने याकूब पहला अध्याय सतारहवीं आयत में इसको क्लियर कर दिया। एक अच्छी दात, अच्छा वरदान, हर अच्छी दान ऊपर से जो पिता से आता है, जो कि ज्योति के पिता परमेश्वर हैं। और जब हम प्रभु यीशु के नाम में मांगते हैं तो हम उनके करेक्टर के साथ अलाइन कर लेते हैं अपने आप को, उनके स्वभाव के साथ अपने आप को जोड़ लेते हैं। दूसरा है कि पूरे मांगना अपने मन को फोकस करके उनकी दया अनुग्रह के ऊपर, जिसमें उत्तर मिलने की डेफिनेट अश्योरेंस है। और फिर तीसरा है कि ये रिक्लेम करना जो शैतान ने हमसे चुरा लिया है, और फिर परमेश्वर से हम मांगें कि हम हम उनके लिए कुछ और कर सकें और उनके प्यार की दूसरों के सामने आशीष का चैनल बन जाए। चौथा है जो संसारिक चीजें उनसे कहीं आगे बढ़कर मांगना कि हमारे ऊपर वो हों, बल दें, गाइड करें और हमारे हर तरह के ट्रायल में हमें सहायता करें। पांचवा है कि हमारी जो शर्मिंदगी है उसे महिमा में बदल दें, ताकि हम दूसरों के लिए आशीष का कारण बने, उन लोगों के लिए भी जो पास्ट में दुख उठा चुके हैं। याकूब की पुस्तक चौथा अध्याय दूसरी तीसरी आयत में जो असली प्रॉब्लम है वो याकूब कहते हैं परमेश्वर में नहीं है बल्कि हम में है। वो कहते हैं तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि मांगते ही नहीं, तुम मांगते हो और पाते नहीं इसलिए कि बुरी इच्छा से मांगते हो ताकि अपने भोग विलास में उड़ा दो। हमारे मांगना ही गलत हो जाता है। जब हम अपनी प्रार्थना को एनालाइज करते हैं, रिक्वेस्ट को जज करते हैं, तो ये क्राइटेरिया जो हमें है वो हम समझने लग जाते हैं और फिर हम उसके अनुसार प्रार्थना करते हैं। हमें हेजिटेट नहीं करना कि परमेश्वर से मांगे, बोल्ड होकर मांगना है, क्योंकि परमेश्वर ने भजन संहिता इक्यासी एटी वन की दसवीं आयत में उन्होंने कह दिया, दसवीं आयत में उन्होंने कहा तो अपना मुंह पसार मैं उसे भर दूंगा। Open your mouth wide and I will fill it. हम मांगें, पाएं, धन्यवाद करें, दूसरों को आशीष दें। ये एक चैनल बन जाती है आशीष पाने की, प्रार्थना का उत्तर पाने की, ताकि फिर हम पिता को, पुत्र को, पवित्र आत्मा को महिमा दे सकें। जब हम इस प्रकार अलाइन कर लेते हैं तो प्रभु यीशु के चलन के अनुसार चलने लग जाते हैं, हमारी प्रार्थनाएं भी उसी प्रकार हो जाती हैं और फिर हमें उत्तर भी मिलता है। आइए हम प्रार्थना करें। पिता परमेश्वर, क्या ही धन्य हैं आप, आपने हमें आशीष दी, वायदा किया, जो तुम मांगोगे वो मैं कर दूंगा। हाँ प्रभु यीशु, आपने वायदा किया जो मेरे नाम में मांगोगे ताकि पिता परमेश्वर की महिमा हो, वो मैं कर दूंगा।
पवित्र आत्मा परमेश्वर हमें सिखाइए, आशीष दीजिए, हमारे मनों में ये क्लियर हो जाए कि हमें क्या मांगना है, किस प्रकार मांगना है, ताकि ना सिर्फ हमारी प्रार्थनाओं का उत्तर मिले, बल्कि हम प्रार्थना भी आपकी इच्छा के अनुसार मांगे। हमारा मांगना, हमारा जीवन फिर सब कुछ आपकी इच्छा पूरी करने के लिए, आपके वचन की आज्ञाकारिता में चलने के लिए हो, ताकि हमारी प्रार्थनाएं और हमारा जीवन ही फिर शैतान को दूर करने वाला हो जाए और हम आपके पवित्र नाम में प्रभु यीशु जीत में चलते जाएं, आशीषित होकर चलते जाएं। सारी महिमा और आदर आपको देते हुए पिता परमेश्वर सब कुछ प्रभु यीशु के पवित्र नाम में मांगते हैं। आमीन, आमीन, आमीन।
राजा दाऊद भी जो परमेश्वर के मन का इंसान था, अपने दुख में कह उठा, कब तक परमेश्वर? एक आदमी डेजर्ट में अकेला चलते हुए अपने साथ एक और पैरों के निशान देखकर परमेश्वर को साथ होने से खुश होता है, लेकिन फिर भूख प्यास में बस एक ही पैरों के निशान देखकर दुखी होता है। आगे जाकर पानी के चश्मे से तृप्त होकर फिर दो पैरों के निशान देखकर परमेश्वर से शिकायत करता है कि दुख में आप भी अकेला छोड़ देते हो। उसे उत्तर मिला कि तुम्हारी कमजोरी में मैंने तुम्हें उठाया हुआ था। बस इसी प्रकार परमेश्वर हमारी हर परिस्थिति में हमें संभालते हैं, बस हमें ही दिखाई नहीं देते। Thank you so much for watching. See you next time. Stay blessed. Shalom.